हलो दोस्तों वेल्कम बैक टू दो चैनल स्रस्टी स्टेडी पॉइंट रही देखे यहाँ पर आज हम बात करेंगे जो बिहार में टीचर्स की भरती निकली है उनसे रिलेटेट की उनका एक्जाम जो है फर्स्ट जो एक्जाम है कॉमन एक्जाम जो है जो कॉलिफाइंग एक परिक्षा में जो कैसी रहेगी सबके बारे में वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा चनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा यह देखे लिखा है सिक्षक भरती की परिक्षा में बायोमेट्रिक हाजरी होगी यानि कि इसमें धांदली की संबावना जो जारी किया जाएगा फिर भी काफी श्रिटूल यह उन्होंने जारी कर दिया है उन्होंने लिखा है कि जो परिक्षा होगी उसमें कोई परकार की गड़बड़ी ना हो और फरजी परिक्षारती ना बैठ सके इसलिए बायोमेट्रिक उपस्तिती ली जाएगी जैसे कि जो उन्लाइन एक्जाम होते हैं CBT-based उन्हें में बायोमेट्रिक होती है परिक्षा में किसी तरह की गड़बड़ी जो चात्र करेगा उसे जेल में भेज दिया जाएगा इस अब लिखा है और उस बच्चे को पांस साल के लिए वन्चित भी कर दिया जाएगा इस सब लिखा ह है और वो पेपर आपको 24 अगस्त को देना होगा जिसमें हिंदी इंग्लिश यह सवाना है और तो वो वो दो पालियों में होगा इसके साथ और इसमें आठ लाख पंद्रा हजार बच्चे बैठेंगे सामान अध्यन लिखा है तो यह यहां पर सामान अध्यन PRT से रेलेटे आपका कॉमन पेपर और 25 से 27 के बीच 25, 26 और 27 तो ऐसा होगा मैं आपको बतारी 25 को PRT का हो सकता है फिर TGT के 26 को और 27 को हो सकता है जो है PGT वाला इस तरह का है लेकिन 24 तारीक को आपको कॉमन जो पेपर है आपका जिसमें आपकी हिंदी और इंग्लिश हिंदी और इंग्लि के कोशन 17 और 30 से रिलेटेड और इसमें आपको 30% मार्क्स लाना अनुवार है तभी आप पास माने जाएंगे तभी आपका दूसरा जो सामानत दिन का और सब्जेक्टिव पेपर है TGT PGT में तो सब्जेक्टिव कोशन भी आएंगे PRT में केवल सामानत दिन आएंगे तब